हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Chemistry अर्थात रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम Ntpc में पूछे गए प्रश्न हैं। दोस्तों, जो Agrgami आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो आज आपका पहला प्रश्न है कि न्यूक्लियस में परमाणु क्रमांक किसको दर्शाता है? तो न्यूक्लियस में दोस्तों न्यूट्रॉन होता है एवं प्रोटॉन होता है। तो प्रोटॉन जो होता है ये परमाणु क्रमांक को दर्शाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? तो एक हाइड्रोजन एटम में न्यूट्रॉनों की संख्या शून्य होती है, न्यूट्रॉनों की संख्या नहीं होती है उसमें, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस परमाणु का व्यास सबसे बड़ा होता है? दोस्तों आप याद रखिएगा कि आवर्त सारणी में ऊपर से जैसे वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का व्यास बढ़ता चला जाता है। तो इसमें होता है fluorine, chlorine, bromine, iodine. Iodine नीचे है इसलिए आयोडीन का परमाणु का व्यास बड़ा होगा, तो इसका राइट आंसर ए होगा। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन कणों में सकारात्मक आवेश होता है? सकारात्मक आवेश होने का मतलब है कि पॉजिटिव आवेश। दोस्तों न्यूक्लियस में प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता है और इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो प्रोटॉन पर पॉजिटिव आवेश होता है, न्यूट्रॉन पे कोई आवेश नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव आवेश होता है। दोस्तों सकारात्मक आवेश, तो इसका राइट आंसर बी होगा, प्रोटॉन पर सकारात्मक आवेश होता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कणों को कहा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कण को पॉजिट्रॉन कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रीवियस ईयर Ntpc ऑनलाइन परीक्षा 2017 एवं 2016 में पूछे गए प्रश्न हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? दोस्तों इनमें से कौन रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों ये भी रेलवे Ntpc ऑनलाइन परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक ऑक्सीजन परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो एक ऑक्सीजन परमाणु में 6 संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो 8 होता है।
जिसका इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास दो और आठ होता है, सॉरी दो और छः होता है। इसकी जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं वही संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी एक रासायनिक प्रतिक्रिया नहीं है? दोस्तों इसमें से कौन सी एक रासायनिक प्रतिक्रिया नहीं है? इसका राइट आंसर सी होगा। इसके अलावा जो अपघटन, ऑक्सीकरण, हाइड्रोलिसिस ये सब एक रासायनिक प्रतिक्रिया है, जबकि गुरुत्वाकर्षण एक भौतिक प्रक्रिया है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि वह एकमात्र अधातु कौन सी है जो कमरे के ताप पर द्रव में बदल जाती है? दोस्तों यहाँ पर शब्द दिया है अधातु, तो वह एकमात्र अधातु ब्रोमीन है। इसका राइट आंसर बी होगा, जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में बदल बदल जाती है। दोस्तों आप याद रखिएगा, एक होता है धातु जो द्रव अवस्था में होती है, उसका नाम है पारा। पारा जो होती है एक धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, जबकि अधातु पूछेगा तो उसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में निम्नलिखित में से क्या होता है? ऑक्सीकरण जब प्रतिक्रिया होती है तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में इलेक्ट्रॉनों में कमी होती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि गर्म हवा के गुब्बारे में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? दोस्तों यहाँ पे याद रखिए, गर्म हवा के गुब्बारे में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो इसका राइट आंसर बी होगा। गर्म हवा के गुब्बारे में प्रोपेन गैस भरी जाती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित गैसों में से किसमें एक तीखी गंध होती है? दोस्तों यहाँ तीखा सब याद रखिएगा कि निम्नलिखित गैसों में से किसमें एक तीखी गंध होती है? तो इसका राइट आंसर ए होगा, अमोनिया। इसका रासायनिक संगठन एन एच थ्री होता है, जिसे अमोनिया कहा जाता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक प्रतिक्रिया की प्रकृति हमेशा ऊष्माशोषी होता है? ऊष्माशोषी का अर्थ होता है ऊष्मा का शोषण करने वाला। यह प्रक्रिया बी है, यानी कि बी अपघटन प्रतिक्रिया। अपघटन प्रतिक्रिया हमेशा ऊष्माशोषी होती है, इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोस्तों इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं प्रीवियस ईयर Ntpc में पूछे गए प्रश्न है। चलिए अगले प्रश्न आपका है, जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा निकलती है उसे अभिक्रिया कहा क्या कहा जाता है? दोस्तों जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा निकलती है उसे ऊष्मा क्षेपी कहते हैं, तो इसका राइट आंसर ए होगा। ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया में ऊष्मा बाहर निकलती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं।
ये आपका अगला प्रश्न है, उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ही ठोस वस्तु में परिवर्तित हो जाती है? दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा, गैस सीधे ठोस वस्तु में परिवर्तित हो जाती है, तो इसका राइट आंसर बी होगा, डिपोजिशन कहते हैं। डिपोजिशन में गैस सीधे ठोस वस्तु में परिवर्तित हो जाती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पदार्थ की उन अवस्थाओं में से एक है जो बहुत ही कम घनत्व वाली गैस को अत्यंत कम तापमान के तहत ठंडा करके प्राप्त होती है। इसका राइट आंसर सी होगा, बोस आइंस्टीन घनीभूत। बोस आइंस्टीन घनीभूत पदार्थ की उन अवस्थाओं में से एक है जो बहुत ही कम घनत्व वाली गैस को अत्यंत कम तापमान के तहत ठंडा करके प्राप्त होती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि कच्चे माल से विभिन्न उत्पादों को अलग करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो कच्चे माल से विभिन्न उत्पादों को अलग करने के लिए आंशिक आसवन विधि का यूज किया जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों ये रेलवे Ntpc ऑनलाइन परीक्षा जितने भी प्रश्न लिए गए हैं दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और रेलवे में प्रीवियस ईयर एग्जाम्स एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि प्रचुर मात्रा में उपलब्ध ज्वलनशील प्राकृतिक गैस कौन सी है? तो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध ज्वलनशील प्राकृतिक गैस मीथेन है। दोस्तों मीथेन गैस सड़ी गली स्थानों पर भी पाया जाता है। मीथेन का रासायनिक संगठन सी एच फोर होता है। सी एच फोर को मीथेन गैस भी कहते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक घरेलू गैस सिलेंडर में एलपीजी में संग्रहित की जाती है, यानी कि एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस। दोस्तों एक घरेलू गैस सिलेंडर में एलपीजी को हाई प्रेशर पर तरल अवस्था में रखा जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं हैं और सॉल्यूशन नहीं बनाते तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे अमिश्रणीय कहते हैं। तो इसका राइट आंसर सी होगा। जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं हैं और सॉल्यूशन नहीं बनाते हैं तो उसे अमिश्रणीय कहते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, सही विकल्प का सही स्थान, सही विकल्प के साथ खाली स्थान भरें। तो तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवधिक प्रकार है, यह कथन किसका था? दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान के आधार पे मेंडलीफ ने आवर्त सारणी दी थी। तो परमाणु द्रव्यमान दोस्तों यहाँ पे है, तो परमाणु द्रव्यमान के अनुसार यहाँ पे मेंडलीफ का आवर्त सारणी होगा, तो इसका राइट आंसर सी होगा। और दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा, यदि यही क्वेश्चन कहता कि परमाणु क्रमांक के आधार पर तत्वों के गुण को उनके परमाणु द्रव्यमान के आधार पर किसने रखा था? तो हैरी मोसले ने रखा था। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न में चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि आधुनिक आवर्त नियम किसने दिया था, जिसके अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु संख्या के आवर्ती फंक्शन है। दोस्तों यहाँ पे परमाणु संख्या है तो आधुनिक आवर्त सारणी हैरी मोसले ने दिया था, तो इसका राइट आंसर ए होगा। और यही परमाणु द्रव द्रव्यमान परमाणु द्रव्यमान के आधार पर आवर्त सारणी को पूछता तो हम मेंडलीफ हो जाता। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है किस तत्व का परमाणु क्रमांक तीन है? दोस्तों परमाणु क्रमांक तीन वाला दोस्तों आपको कम से कम तीस कम से कम तीस तत्वों का परमाणु क्रमांक याद होना चाहिए, जैसे हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। देखिए हाइड्रोजन का एक होता है, हीलियम का दो, लिथियम का तीन। तो यही पूछा है कि किस तत्व का परमाणु क्रमांक तीन होता है, तो ये हो गया लिथियम का, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है रासायनिक तत्वों विशेष रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस मिश्रित यौगिक तत्वों में पारिस्थितिक तंत्र की संपन्नता को क्या कहते हैं? दोस्तों नाइट्रोजन फास्फोरस मिश्रित यौगिक तत्वों के प्रयोग से यदि वृद्धि होती है तो उसे यूट्रोफिकेशन कहते हैं, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस अक्रिय गैस नहीं है? दोस्तों यहाँ पे बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस अक्रिय गैस नहीं है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन गैस एक अक्रिय गैस नहीं है, जबकि हीलियम, नियान, रेडान एक अक्रिय गैस है। चलिए दोस्तों देखिए दोस्तों ये कितनी बार परीक्षा पूछा जा चुका है। रेलवे Ntpc ऑनलाइन परीक्षा नौ अप्रैल को पूछा गया था, रेलवे Ntpc ऑनलाइन परीक्षा तीन मई को भी पूछा गया है। ये जितने प्रश्न हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस गैस को अज्ञात स्ट्रेंजर गैस के नाम से भी जाना जाता है? तो अज्ञात गैस को जीनान के नाम से जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। जैसे संकेत में यक्स ई लिखा जाता है जीनान को, तो इसका सांकेतिक भाषा यक्स ई होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, ये भी देखिए प्रश्न दोस्तों रेलवे Ntpc नाइन नौ अप्रैल और तीन मई को पूछा गया है। ये जितने भी प्रश्न है दोस्तों बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपका अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रद धातु मिश्रण का गठन करती है जब इसे किसी धातु के साथ मिश्रित किया जाता है? प्रद धातु का नाम आया दोस्तों, मरकरी को प्रद धातु भी कहते हैं, तो इसका राइट आंसर डी होगा, जो लिक्विड फॉर्म में होती है।
चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, बर्फ को पिघलाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? जल जब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है तो बर्फ में परिवर्तित हो जाता है और इसे पिघलाने के लिए नमक का यूज करते हैं। इसका राइट आंसर ये होगा। जब इस पर नमक डाल दिया जाता है तो यह शून्य सेंटीग्रेड से इसका तापमान और गिर जाता है, जिससे यह पानी में बदल जाता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, सोना को घोल सकते हैं। दोस्तों सोना को किसमें घोल सकते हैं? तो एक्वारेजिया में घोल सकते हैं। इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों एक्वारेजिया का मतलब होता है अम्लराज। अम्लराज जो होता है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछ लिया जाता है कभी कभी। अम्लराज, अम्लराज में तीन संबंधे वन के रेशियो में, देखिए तीन संबंधे में तीन अनुपात एच सी एल का होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, जबकि वन एन एच थ्री होता है, नाइट्रिक अम्ल होता है। तो दोस्तों आप इसे याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिंक का उच्चतम स्रोत है? इसका राइट आंसर ए होगा, अष्टभुज जिंक का उच्चतम स्रोत है। चलिए दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे आपके थर्टी प्लस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.